नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर। दोस्तों मार्केट के अंदर जो चीज़ एक्सपेक्टेशन कल की गई थी वीडियो के अंदर, वैसा आज बिल्कुल भी नहीं हुआ। और मार्केट ने बहुत दिन बाद जाके आ, मतलब हमारी एनालिसिस को फेल कर दिया टोटली। तो दोस्तों, अगर मार्केट के अंदर हमारी एनालिसिस या किसी भी इंसान के एनालिसिस कंसिस्टेंटली ठीक जा रही है तो वहाँ पर एक या तो दो दिन आएंगे महीने के अंदर जब आप मार्केट जो है आपके एनालिसिस को फेल भी कर सकता है। दोस्तों, ये चीज़ आपको समझनी होगी। 100% पर डे बेसिस के ऊपर कोई भी इंसान, even F I Is, even F I Is जो हैं साल में तीन से चार दिन लॉस बुक करते हैं। तो यहाँ पर इवन FII मतलब जो हैं अगर लॉस बुक करते हैं, क्यों? क्योंकि उनकी भी एनालिसिस जो है यहाँ पर गलत चली जा सकती है। तो यहाँ पर अभी आज के दिन ये चीज़ विजिबल है कि हमारी ये कल की जो एनालिसिस थी वो टोटली फेल हुई है। लेकिन दोस्तों, अगर आप हमारे Telegram channel के साथ जुड़े हुए हो तो यहाँ पर आपको रीज़न भी पता होगा उसका, मैंने आपको live market के अंदर अपडेट भी किया था। रीज़न जो है बहुत सिंपल है, रीज़न मैं आपको बताना चाहूँगा। रीज़न जो है वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। तो रीज़न समझ लेते हैं पहले कि आज हमारी एनालिसिस क्यों फेल हुई। तो उस रीजन्स को समझने के लिए हमको यहाँ पर कुछ इन्वेस्टिगेशन करनी होगी और वो इन्वेस्टिगेशन सबसे पहले हम कर लेते हैं। <coughs> तो दूसरी चीज़, एक और चीज़, यहाँ पर कुछ लोग समझेंगे अरे सर आपको तो बहुत लॉस हुआ होगा और क्या कहते हैं आपको, आपके मेंबर्स को भी काफ़ी लॉस हुआ होगा। तो मैं यहाँ पर एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ कि जिस भी दिन यहाँ पर, क्योंकि देखिए देखिए होता क्या है दोस्तों, यहाँ पर live market डाटा को कनेक्ट कर पाना बहुत ज़रूरी है आपकी ओल्ड मार्केट एनालिसिस के साथ। दोस्तों, आज मुझे यहाँ पर live market के अंदर दिख रहा था, साफ साफ दिख रहा था कि मेरी जो कल की एनालिसिस यहाँ पर डाटा पॉइंट्स के बेसिस के ऊपर हमने की थी वो बिल्कुल भी फॉलो नहीं हो रही है और मार्केट जो है एक छोटी सी रेंज यानी कि 500 से लेकर 600 रेंज के अंदर बीच में ही ट्रेड हो रही है। और वो हुआ भी, मैंने आपको अपडेट भी किया था लाइव Telegram channel के ऊपर कि आज मार्केट जो है 500 से लेकर 600 के बीच में जाने की पूरी पूरी उम्मीद है, प्रीमियम डिके चल रहा है, और वो हुआ भी दोस्तों। तो दोस्तों, जो हमारा एक सिंपल सा एक रूल है जो मैं पर्सनली खुद के लिए लेता हूँ, डिसीजन सिंपल है दोस्तों। अगर आपकी live market जो है आपके एनालिसिस के अगेंस्ट आ रही है तो मैं उस दिन पर्टिकुलरली कोशिश करता हूं कि कोई भी ट्रेड ना लूं, और अगर लूं तो बिल्कुल सोच समझ के लो क्वांटिटी के साथ लूं। ऐसा नहीं कि हम आ, क्या कहते हैं आ, मतलब अंधों की तरह वहां पे ट्रेडिंग करे जा रहे हैं, जबरदस्ती मार्केट से फाइट कर रहे हैं। तो मार्केट से फाइट करने का कोई भी यहाँ पर औचित्य नहीं है। अगर आपकी कभी भी कभी भी महीने, डेढ़ महीने में कभी भी आपकी एनालिसिस अगर मार्केट फेल कर रहा है तो आपको एक्सेप्ट करना चाहिए उसी वक्त live market के अंदर ही। और मैंने आपको कहा भी था, मैंने आपको स्क्रीनशॉट भी दिया था तकरीबन ग्यारह, साढ़े ग्यारह बजे के आसपास अपने Telegram channel के ऊपर मैंने आपको सिंपल सी कहा था कि मैं और मेरे मेंबर्स यहाँ पर आज कोई भी ट्रेड नहीं लिए। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो भी डाटा पॉइंट्स है वो हमारे आ, मतलब फॉलो नहीं हो रहे थे आज के दिन। अब उसका रीज़न ये आपको मैं समझा देता हूँ, इसलिए हमारे को कोई लॉस नहीं हुआ है, हमने कोई ट्रेड नहीं किया आज के दिन। ये मैं आपको पहले ही क्लियर कर देता हूँ क्योंकि कमेंट में आएगा बहुत सारी चीज़ें कि भाई आपको तो बहुत लॉस हुआ होगा, आपको तो मार्केट, आपके तो मतलब मार्केट एनालिसिस फेल हो गई और क्या, बहुत सारे लोग एक्टिव हो जाएंगे ना आज तो, क्योंकि आज बड़ा मौका है उनके उनके पास टाइप करने का कि चलो आज हम इन पे बरसात कर देते हैं। तो मैं आपको पहले से पहले ही बता रहा हूँ कि बरसात करने से पहले सोच लेना कि हमने आज कोई भी लॉस नहीं किया है। दूसरी चीज़, हम लोगों ने और हमारे मेंबर्स ने जो भी हमारे साथ एसोसिएटेड हैं, ठीक है, हमारी मेंबरशिप के थ्रू, तो उन लोगों को भी मैं यहाँ पे कोई भी ट्रेड नहीं दिया गया था, ना मैंने कोई नया ट्रेड लिया था। जो हमारे पुराने ट्रेड हैं वो सब हमारे ट्रेड हैज्ड हैं, तो हमारे मार्केट अगेंस्ट भी जाएगी तो हमको लॉस नहीं होगा, ये मैं पहले ही बता देता हूँ आप लोगों को। दूसरी चीज़ कि अगर आप हमारे साथ मेंबर नहीं हैं और अगर हमारे साथ लाइव Telegram के ऊपर जुड़े हुए हैं तो भी मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ कि मैंने आपको 11 बजे, साढ़े ग्यारह बजे के आसपास जो है साफ साफ बताया था कि मार्केट जो है 100 पॉइंट की रेंज के अंदर रहने की पूरी पूरी उम्मीद है, ओवर ट्रेडिंग मत करना। पहली चीज़, एक चीज़ ये कही थी। उसके बाद 12 बजे के बाद भी, 12 बजे के आसपास भी मैंने आपको स्क्रीनशॉट शेयर किया था कि दोस्तों यहाँ पर डाटा पॉइंट्स जो हैं वो रिलायंस की वजह से जो है केवल मार्केट ऊपर जा रहा है, ये मैंने आपको live market में बताया था। तीसरी चीज, मैंने तकरीबन 2 बजे के आसपास भी आपको ऑडियो कॉल करके दिया था कि यहाँ पर हम मतलब 12 बजे के साथ स्क्रीनशॉट के साथ एक चीज़ और बताई थी मैंने, क्या ये भी समझाया था कि हम यहाँ पर कोई भी ट्रेड नहीं ले रहे हैं, आप अगर ट्रेड लें तो अपने रिस्क पे लें, ये भी समझाया था। 2 बजे के आसपास मैंने ये भी समझाया था आप लोगों को ऑडियो कॉल करके कि यहाँ पर FIIs ने अभी भी शॉर्ट पोजीशंस क्लोज नहीं की हैं, क्योंकि हम लोगों को पता लग जाता है FIIs की पोजीशंस क्या हैं। तो अगर FIIs ने शॉर्ट पोजीशंस क्लोज नहीं की हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको मतलब मार्केट आपके मार्केट जो है ना वो नहीं चल रहा आपके अगेंस्ट में, समझ में आता है। लेकिन अगर FIIs short positions close नहीं कर रहे, इसका मतलब FIIs जो है वो कुछ ना कुछ सोच समझ के ही शॉर्ट पोजीशंस को होल्ड कर रहे हैं, और ये चीज़ live market में हमको समझ में आ गई थी, इसलिए हम शांत बैठे हुए थे। तो ये चीज़ आपको सबको मतलब रेगुलरली बताया जा रहा था 11 बजे के आसपास, 12 बजे के आसपास, 2 बजे के आसपास। इतना हेल्प करने के बावजूद भी अगर वहां पर कोई इन चीज़ों को नहीं समझता है तो आ, मतलब ये चीज़ थोड़ा सा मतलब माइंड से थोड़ी सी मेरे बाहर है। एक्चुअली आज तो दिन था, आज का जो तो दिन था ना, वो आपको शांत बैठ के मार्केट को ऑब्जर्व करने का दिन था, कि आपको ये चीज़ समझने का दिन था कि आज मार्केट क्यों हमारे अगेंस्ट जा रही है। तो दोस्तों ये चीज़ आपको अपडेट की गई थी, रेगुलरली की गई थी, तो आप यहाँ पर ये मत लिखिएगा कमेंट सेक्शन में कि मतलब आपकी वजह से लॉस हो गया और आपकी वजह से ये हो गया, क्योंकि मुझे ये सब चीज़ें मतलब मेरा काम क्या है, मेरा काम है कि आपको डाटा पॉइंट्स जो बता रहे हैं, जो मेरा काम है वो मेरा काम ये है कि डाटा पॉइंट्स जो भी बता रहे हैं वो चीज़ आपको live market में अपडेट करना, जो कि मैं करता हूँ, साथ में एनालिसिस करके देना आप लोगों को कि जो डाटा पॉइंट्स बता रहे हैं वो डाटा पॉइंट्स क्या बता रहे हैं। और जो दोस्तों आप लोगों ने देखा ही होगा कि डाटा पॉइंट्स जो होते हैं वो रेगुलरली फॉलो होते हैं मार्केट के द्वारा। अब हो सकता है महीने में एक दिन या दो दिन जो है वो फॉलो ना हो, ठीक है, तो ऐसे दिनों पे जब एक या दो दिन फॉलो नहीं होते तो वहां पर तलवार लेके जो है दुनिया आपके पीछे पड़ जाती है, मैं जानता हूं इस चीज को। तो यहाँ पर ये मैं सफाई नहीं कह रहा, आपको जो करना है वो कर सकते हो, कमेंट सेक्शन में गंदा करना है कर सकते हो, that is your choice. But right now I have just clear all the thing कि हमने आज क्या किया और आप लोगों को लाइव Telegram channel के ऊपर क्या बताया है, सब चीज आप जाके क्रॉस चेक कर सकते हो। तो दोस्तों अब चलते हैं आगे। ये तो हुई वो सब चीज़ें कि हमने आज क्या नहीं किया, आज आज का मार्केट कैसा रहा। अब चलते हैं दोस्तों आगे। दोस्तों मैंने आपको अपडेट किया था, लगातार रेगुलर रेगुलरली अपडेट किया था। जो चीज़ जो चीज़ लोग मुझसे व्हाट्सएप पे पूछ रहे थे कि क्या शॉर्ट पोजीशंस क्लोज कर दी गई हैं FII के द्वारा, तो दोस्तों वो मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। live market में मैंने आपको बताया था कि भाई शॉर्ट पोजीशंस अभी भी एक्टिव है उन लोगों की FII की, वो लोग क्लोज नहीं कर रहे हैं, ठीक है। दूसरी चीज, कुछ लोगों ने ये पूछा था कि भाई पुट बाइंग जो है FII की जो उन्होंने की थी 16,300 और 16,200 के ऊपर, उनका क्या हुआ, वो क्या वो लॉस में क्लोज की? नहीं, नहीं दोस्तों, पुट बाइंग जो थी वो लोअर लेवल्स पे की गई थी और लो प्रीमियम पे की गई थी, लेकिन ये पुट बाइंग का जो भी लॉस उन्होंने किया है इसको रीइम्बर्स कर लिया गया, क्योंकि उन्होंने कल कॉल सेलिंग भी दबा के कर रखी थी। कॉल सेलिंग वो लगातार तीन दिन से कर रहे थे, तो 16,600 और 16,700 ये दोनों कॉल उन्होंने बेच रखी थी। किसने? FII ने। तो जो भी उन्होंने पुट बाइंग के अंदर लॉस किया, आज उनको भी लॉस हुआ है, पुट बाइंग के अंदर लॉस हुआ है उनका पूरा का पूरा, जो कि उन्होंने शॉर्ट पोजीशंस क्लोज नहीं की और पुट बाइंग भी उन्होंने तैयार कर रखी थी। उनका पूरा आज का प्लान था डाटा पॉइंट्स के हिसाब से सुबह सुबह के वो मार्केट को नीचे जरूर लेके जाएंगे, ठीक है। लेकिन आप जैसे जानते ही हैं कि सुबह सुबह मैंने आपको अपडेट भी किया था कि भाई रिलायंस जो है उसने अकेले मार्केट को संभाला हुआ है। आज रिलायंस जो है तकरीबन तीन परसेंट सॉरी चार परसेंट के आसपास भागा है। क्यों? क्योंकि वहां पर एक स्टॉक के अंदर जो है जिसका वेटेज जो है तकरीबन तकरीबन तेरह परसेंट से ऊपर का है एक सिंगल इंडेक्स के अंदर। तो वहां पर उस अगर वो भागेगा तो दोस्तों मार्केट का नीचे गिरना वो इम्पॉसिबल है, चाहे वहां पे फिर FII कितनी भी भारी पुट बाइंग करके बैठे हों। तो ये चीज आपको समझनी होगी कि FII भी यहाँ पर जो है उस वक्त जब किसी भी न्यूज के बेसिस के ऊपर कोई भी मूवमेंट होती है किसी भी एक पर्टिकुलर स्टॉक में जो कि हैवी वेटेज रखता है, तेरह परसेंट के आसपास किसी भी इंडेक्स के अंदर, तो भी वहां पर FII भी वहां पर लॉस बुक करते हैं। लेकिन दोस्तों ये जो लॉस बुक हुआ है इसको रिम्बर्समेंट किया गया क्योंकि उन्होंने कॉल सेलिंग कर रखी थी, वो भी 16,700 16,600 के आसपास। तो इनको ये लॉस, ये नो लॉस और नो प्रॉफिट में निकले हैं, याद रखना ये नो लॉस नो प्रॉफिट में निकले हैं अपनी ऑप्शंस की पोजीशंस के अंदर। तो ये लोग लॉस नहीं करते, मैंने आपको हमेशा बोला है। तो FII ऑप्शंस में लॉस नहीं करके गए हैं आज, मार्केट चाहे ऊपर चला गया बेशक से, ठीक है दोस्तों। ये चीज सबको समझ में आ गई होगी। तो मैं आपको यहाँ पे अपडेट कर देता हूँ। पहली चीज यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि आज के दिन जो है मार्केट के अंदर, देखिए मैं आपको एक चीज और सबूत देता हूँ। मैंने आपको इसी को भी समझिएगा, मैंने आपको live market में सुबह सुबह क्या बोला था कि यहाँ पर डाटा जो है वो नेगेटिव है दस बजे से पहले। उन्होंने नेगेटिव क्यों था? क्योंकि यहाँ पर live market के अंदर FII जो है देख सकते हो आप, उन्होंने 26 परसेंट के आसपास अपनी लॉन्ग साइड की पोजीशंस, बुलिश पोजीशंस जो है वो क्लोज कर रहे थे, ये मुझे दिख रहा था इस बेसिस के ऊपर ही। और देख सकते हो आप उन्होंने लॉन्ग साइड की पोजीशंस आज क्लोज की हैं। तो अगर दोस्तों लॉन्ग साइड की पोजीशन कोई क्लोज करेगा और शॉर्ट साइड की पोजीशंस आज उन्होंने बिल्कुल भी क्लोज नहीं की हैं FII ने, आप जाके चेक कर सकते हो, आप चेक कर सकते हो खुद आपके सामने डाटा है। तो FII short positions close नहीं कर रहे थे, ये मुझको दिख रहा था live market में, उन्होंने लॉन्ग साइड की पोजीशंस क्लोज कर रहे थे। और मैं हमेशा और हमेशा FII के साथ ही जाता हूं। अब आप चाहें तो उनके साथ जा सकते हैं, चाहें तो नहीं जा सकते। FII जो है उनकी एक्यूरेसी 95% के आसपास रहती है, इसलिए मैं हमेशा FII के साथ ही जाता हूं। हो सकता है एक आधा दिन उनको थोड़ी सी मार पड़ सकती है या फिर उनके अगेंस्ट मार्केट जा सकता है, that is fine, but मैं पर्सनली FII के अगेंस्ट में बिल्कुल भी लाना पसंद नहीं करूंगा। तो दोस्तों आपको मैं जो बता रहा था live market के अंदर वो चीज़ आपको डाटा पॉइंट्स पे देखने को मिल रही है। FII जो है लॉन्ग साइड में उन्होंने पोजीशंस क्लोज की, तो ये चीज़ सुबह सुबह उन्होंने कर दी थी, तो क्योंकि उनका पूरा पूरा मूड था आज के मार्केट को वो नीचे लेके जाएंगे, जैसा कि हमने कल डिस्कशन किया था। डाटा पॉइंट्स भी वही चीज़ बता रहे हैं, लेकिन एक्चुअली में हुआ ही ये दस बजे के आसपास जो है रिलायंस ने एक्चुअली में मूवमेंट दिखाना शुरू किया और रिलायंस में जो न्यूज़ थी उसकी वजह से वो लोग मार्केट को नीचे लेकर नहीं जा पाए। तो डाटा पॉइंट जो थे वो क्लियरली यहाँ पर इंडिकेट कर रहे थे कि भाई ग्यारह बजे तक यही इंडिकेट कर रहे थे कि data points are negative, but फिर ग्यारह बजे के बाद जब ये चीज़ FII को मतलब महसूस हुई तो फिर उन्होंने यहाँ पर पुट बाइंग के अंदर जो है आज लॉस बुक किया और उसको एडजस्ट किया, उसको उसके लॉस को रिम्बर्स किया उन्होंने, मतलब इक्वल किया कॉल सेलिंग के पर्पस से, और उन्होंने ये चीज महसूस की ग्यारह बजे के आसपास, ठीक है। तो यही ग्यारह बजे के आसपास मैंने आपको अपडेट भी किया था कि यहाँ पर रिलायंस जो है उसी के तंबू पे बम्बू टंगा हुआ है आज के मार्केट का और रिलायंस ही मार्केट को संभाले हुआ है, अदरवाइज मार्केट को नीचे जाना आज तय था। तो दोस्तों आप डाटा पॉइंट्स देखेंगे, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा जो मैं आपको समझा रहा हूँ, और आप live market की कमेंट्री को भी यहाँ पे कोरिलेट कर सकते हो जो मैं आपको बता रहा था लाइव फ्री Telegram channel के ऊपर। तो इसलिए मैं आपको वही बता रहा हूँ, स्टार्टिंग में ही बताया था कि मेरा काम जो है वो डाटा पॉइंट्स को आपको बयां करना है, आपको ये गाइड करना है live market में कि ज़्यादा ओवर ट्रेडिंग मत कीजिए। हमने खुद भी नहीं की थी, आपको भी मना किया गया था। Still if you do not follow this, क्योंकि होता क्या है, इंसान को ये लगता है कि एक दिन ट्रेडिंग नहीं करेंगे तो हमारी तो रेलगाड़ी निकल जाएगी, हमारे हमारे को तो मतलब क्या क्या हो जाएगा हमारे साथ। तो मतलब मैं इसी इन चीज़ों को बिलीव नहीं करता, क्योंकि मार्केट डेली खुलती है दोस्तों। एक दिन अगर आप ट्रेडिंग नहीं करेंगे तो कुछ नहीं बिगड़ेगा, मार्केट कल सुबह दोबारा खुलेगी, आप डाटा पॉइंट्स फॉलो करते रहेंगे तो आपको कल दोबारा मार्केट अपॉर्चुनिटी देगी, ये मेरा मानना है। तो हमने आज बिल्कुल भी ट्रेडिंग नहीं की। तो दोस्तों डाटा पॉइंट्स जो है वो अभी भी जो है FII ने जो है वो शॉर्ट पोजीशंस क्लोज नहीं की हैं, आप चेक कर सकते हो। साथ में प्रोप्राइटर्स ने भी आज शॉर्ट पोजीशंस बनाई हैं, याद रखना शॉर्ट पोजीशंस प्रोप्राइटर और FII दोनों ने आज मतलब क्लोज नहीं की, बनाई हैं, और साथ में इन्होंने लॉन्ग पोजीशन बनाई है क्योंकि इनकी शॉर्ट पोजीशन थोड़ी खतरे में थी, तो लॉन्ग पोजीशन इन्होंने हेजिंग के लिए बनाई है। तो प्रोप्राइटर्स ने, प्रोप्राइटर को भी यहाँ पे एडजस्ट करना पड़ा अपने आप को न्यूज़ के बेसिस के ऊपर कि उन्होंने हेज पोजीशंस क्रिएट की लॉन्ग क्रिएट करके, लेकिन उन्होंने शॉर्ट पोजीशंस क्लोज नहीं की हैं। तो ये हेज पोजीशंस है दोस्तों प्रोप्राइटर की, और FII ने आज पूरी की पूरी लॉन्ग पोजीशंस क्लोज कर दी हैं। तो FII की अभी भी जो है वो पोजीशंस जो है वो शॉर्ट वाली उनके हाथ में अभी भी खड़ी हैं, ठीक है। DIIs ने आज कुछ भी नहीं किया, इन्होंने भी देखो आज DIIs ने भी जो है वो पूरा शॉर्ट पोजीशंस जो है होल्ड करी रखी हैं। तो दोस्तों ओवरऑल जो है कहानी, DIIs, FIIs और प्रोप्राइटर कोई भी अगर शॉर्ट पोजीशंस को होल्ड नहीं कर, मतलब क्लोज नहीं कर रहा है तो डाटा पॉइंट्स live market में नेगेटिव ही दिखेंगे, ठीक है। अब न्यूज़ आ गई, न्यूज़ आने की वजह से रिलायंस में बाइंग शुरू हो गई, बाइंग शुरू हो गई तो मार्केट ऊपर चला गया। सो, सो यहाँ पर इसमें कोई भी कुछ नहीं कर सकता, इवन द बड़ा प्लेयर मतलब can just save their positions also with the hedging only, ठीक है। So data points right now, data points I would say कि डाटा पॉइंट्स जो हैं वो अभी भी बेयरिश ही हैं, ठीक है, क्योंकि मैं FII के साथ जाना चाहूँगा। मैं यहाँ पे बिल्कुल भी ये नहीं कह रहा कि आप भी मेरे डाटा पॉइंट्स को फॉलो करें। अगर आपको लगता है कल मार्केट सत्रह हज़ार के ऊपर चली जाएगी तो आप बेशक से बुलिश पोजीशन बना लीजिएगा। मैं FII के साथ जाना कोशिश करूँगा, लेकिन अभी थोड़ा सा मैं आपको एक, एक लास्ट वीडियो के लास्ट में एक चीज़ इंपॉर्टेंट बताना चाहता हूँ, उसको ज़रूर सुन लीजिएगा, क्योंकि नहीं तो होता क्या है कि आप लोग थोड़ी स्किप करके वीडियो सुनते हैं ना तो आप पूरा सुनते नहीं हो, और फिर होता क्या है अगले दिन कि आप कहते हो कि अरे आपकी एनालिसिस गलत हो गई। तो अभी लास्ट में जो मैं बोलूँगा उसको जरा ध्यान से सुनना।
वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। तो दोस्तों FII की जो शॉर्ट पोजीशंस है ना, वो हमें पहले समझनी होगी वो कहाँ है, कहाँ बना रखी है उन्होंने। तो दोस्तों FII की इस वक्त जो करंट सिचुएशन है, क्या FII को लॉस हो सकता है अगर मार्केट तो सत्रह हज़ार जा सकती है तो ये हमें समझना होगा। और सत्रह हज़ार जाएगी तो वो किस कंडीशन में जाएगी, ये भी हमको समझना होगा दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पर FII जो है इस वक्त जो होल्ड करके बैठे हुए हैं पोजीशंस, उनकी लॉन्ग साइड की पोजीशन जो उनकी होल्ड पे है अभी वो उन्नीस हज़ार के आसपास है। सर पंद्रह हज़ार सात सौ पचास के आसपास उन्होंने वो लॉन्ग साइड की पोजीशन बनाई थी। किस तारीख को बनाई थी वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिला हुआ है, क्योंकि इन्होंने ये क्लोज नहीं की, ये कैरी फॉरवर्ड पोजीशन है उनके पिछले मंथ की। दोस्तों फिर उन्होंने आज उन्होंने इकतीस तारीख और एक जून को उन्होंने जो शॉर्ट पोजीशन बना रखी है वो उनकी तकरीबन पंद्रह हज़ार हैं टोटल मिला के ये हैं। इनकी पोजीशन जो बनी हुई है वो सोलह हज़ार छः सौ पचास और सोलह हज़ार सात सौ के आसपास बनी हुई है। यही चीज़ मैंने आपको अपडेट किया था Telegram channel के ऊपर live market अपडेट के अंदर कि उनकी जो पोजीशन है वो सोलह हज़ार सात सौ के ऊपर बनी हुई हैं। तो दोस्तों अब यहाँ पर अगर FII सच में ये समझ लेंगे ये समझ लेंगे कि भाई यहाँ पर मार्केट को अगर ऊपर निकलना है, और आप भी इसी को समझ लीजिए, ध्यान से समझिएगा आप इस चीज, इस पॉइंट को, कल को ये मत बोलना कि आपकी एनालिसिस गलत हो गई है। दोस्तों <clears throat> सोलह हज़ार सात सौ के ऊपर जो है ना उनकी पोजीशंस फंसी हुई हैं बहुत जबरदस्त, साढ़े छह सौ से लेकर सात सौ के बीच में। लिख लो इस लेवल को, छह सौ पचास, कौन सा लेवल है ये? सोलह हजार छह सौ पचास से लेके सोलह हजार सात सौ का लेवल, ठीक है। तो ये लेवल जो है इनमें इस लेवल के आसपास उनकी दबा के पोजीशन है पंद्रह हजार के आसपास। और दोस्तों अगर इसी लेवल के आसपास आने के बाद अगर वो कल शॉर्ट कवरिंग कर देते हैं, कौन? FII, इसी लेवल पे मार्केट को रखने, अगर मार्केट इस लेवल के आसपास ही खुलती है और इसी लेवल के ऊपर, इसी लेवल के आसपास आने के बाद मार्केट में अगर वो अपनी ये सारी की सारी पोजीशंस क्लोज कर देते हैं, ये क्लोज उन्हें करनी पड़ेगी अगर मार्केट को सच में ऊपर जाना है तो। और वो अगर ये नो प्रॉफिट नो लॉस में अगर ये इन पोजीशंस को वो क्लोज कर देते हैं, याद रखना इस चीज को, ये स्टेटमेंट लिख लो अपनी डायरी में, कल को ये मत बोलना कि आपने बताया नहीं था। सोलह छह सौ पचास और सात सोलह सात सौ के आसपास उनकी शॉर्ट पोजीशन है, अगर वो इनको नो लॉस नो प्रॉफिट में इसी लेवल के आसपास कल क्लोज कर देते हैं तो मार्केट डेफिनेटली जो है सेवनटीन थाउजेंड के आसपास जाएगी। और याद रखना जिस तरीके से उन्होंने आज ऑप्शंस में नो प्रॉफिट नो लॉस में निकले हैं, हो सकता है कल इनको ये भी पोजीशंस क्लोज करनी पड़े। बट ये चीज मैं आपको लाइव Telegram channel के ऊपर बता दूंगा, जो कि मैं डेली बताता हूं। मैंने आज ही बताया था आपको कि शॉर्ट पोजीशंस क्लोज नहीं की हैं, वो आपको दिख रही हैं खड़ी हुई यहाँ पे, तो वो पता लग जाता है हमको। लेकिन live market में पता लग, लग पाएगा कि क्या वो कल शॉर्ट पोजीशंस क्लोज करेंगे। अगर करेंगे डेफिनेटली सत्रह हजार के आसपास मार्केट जाएगा, नहीं करेंगे तो मार्केट को घुमा फिरा के फिर वो नीचे जरूर लेके आएंगे, क्योंकि इनकी ये शॉर्ट पोजीशंस प्रॉफिटेबल उनको वो करनी पड़ेंगी। या तो वो नो लॉस नो प्रॉफिट में लॉस नो लॉस में बुक कर दें इन प्रॉफिट को, नो लॉस नो प्रॉफिट में इनको क्लोज कर दें पोजीशंस को, और नहीं तो इसको कवर कर लें, मतलब नहीं तो फिर वो क्या करेंगे, मार्केट को नीचे जरूर लेके आएंगे। इन पोजीशन को अगर वो क्लोज नहीं कर रहे हैं तो इस बात का आप याद रखिएगा। और नीचे का लेवल 16,300 पहला टारगेट है, अगर वो क्लोज नहीं करते हैं तो। अगर इन्होंने क्लोज कर दी तो मार्केट 17,000 के आसपास चला जाएगा। ये हमें देखना होगा live market के अंदर। इसलिए मैं यहाँ पर पेशेंस था और इसलिए मैं यहाँ पर आज मार्केट के अंदर कुछ भी एक्टिविटी नहीं कर रहा था ताकि मुझे उनका माइंड समझ में आ सके वो कर क्या रहे हैं। ये तो मुझे दिख गया था live market में कि वो लोग क्लोज नहीं कर रहे शॉर्ट साइड की पोजीशन, फिर भी मार्केट ऊपर जा रहा है, इसका मतलब वो खतरे में है। लेकिन अब अगर उन्हें खतरे से बाहर निकलना है तो कल उनको 16,650 से लेके 16,700 के आसपास उनको अपनी सारी की सारी शॉर्ट पोजीशंस क्लोज करनी होंगी, तभी मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकता है। इस बात का ख्याल जरूर रख लीजिएगा। उम्मीद करता हूं आपको ये समझ में पूरा का पूरा एनालिसिस समझ में आ चुका है। आज जो है ऑप्शंस में कोई भी एक्टिविटी नहीं हुई है क्योंकि सभी ने अपनी अपनी सारी पोजीशंस क्लोज की हैं, ठीक है। तो इस बात का ख्याल जरूर रखिएगा। option chain अभी देखने का कोई फायदा है नहीं क्योंकि नई पोजीशंस कल से बनेंगी, क्योंकि कल न कल से नई एक्सपायरी चालू है। तो दोस्तों अब मैं केवल आपको यही समझाना चाहता हूं कि एवरीथिंग will be, मतलब everything will be depend on the FIIs के FIIs क्या स्टैंड लेते हैं, क्या वो मार्केट को ऊपर जाने देंगे। अगर वो ऊपर जाने देंगे मार्केट को तो समझ लेना कि मार्केट के अंदर उनकी पोजीशन सब वो क्लोज कर रहे हैं, वो भी शॉर्ट साइड की। उस केस में मार्केट जो है अब अगला टारगेट, अगर याद रखना कंडीशन है यहाँ पे, अगर वो अपनी शॉर्ट पोजीशन क्लोज कर देते हैं, जो कि live market में आपको बताऊंगा मैं, कहाँ बताऊंगा, Telegram channel पर बताऊंगा, Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो अगर वो क्लोज कर देते हैं live market पता, पता लग जाएगा, तो मार्केट यहाँ पर पहुंचेगा, डेफिनेटली पहुंचेगा 17,000 के आसपास जरूर पहुंचेगा। अगर वो नहीं करते तो मार्केट को वो 16,700 के ऊपर नहीं जाने देंगे, ठीक है। ये रेसिस्टेंस कल पैदा करेंगे वो दोबारा से, आज भी किया था, इसके ऊपर आज भी मार्केट नहीं गया था। अगर उन्होंने पोजीशन क्लोज नहीं की तब भी आपको पता लग जाएगा कि इस लेवल के ऊपर नहीं जाएगा मार्केट और फिर वापस घूम के मार्केट नीचे 16,300 के आसपास आ जाएगा। तो यहाँ पर अब जो कंडीशन है वो टोटली मार्केट की जो चलने की कंडीशन है वो केवल और केवल FII ही तय करेगा और वही हमेशा तय करता है, ठीक है। तो ये बस ये चीज़ आप समझ के चलिएगा। एक चीज़ मैं आपको और दिखाना चाहता हूँ, ध्यान से समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट डाटा है। मार्केट जो है आज सबको लगा कि बहुत ऊपर चला गया, बहुत ऊपर चला गया, ठीक है। और आप देख सकते हो कल का हाई भी जो है ना वो आज मार्केट नहीं तोड़ पाया है। कल का हाई जो था छह सौ उनचास था, 649 था, आज का जो हाई है वो 646 है। तो मार्केट बहुत ज्यादा ऊपर नहीं गया और ना ही मार्केट ने बहुत ज्यादा रैली दिखाई है। ये केवल आंखों का धोखा है जो आज मार्केट में ये चीज समझ रहे हैं ना कि बहुत ज्यादा ऊपर चला गया है, तो it is not like that. नहीं तो वो अपनी शॉर्ट पोजीशन डेफिनेटली क्लोज कर ही देते हैं FII. तो पहली चीज तो ये। दूसरी चीज है, कुछ और समझिए बात को कि यहाँ पर आज वीडियो लंबी हो रही है दोस्तों, लेकिन आपको ये समझना बहुत जरूरी है। तो अब यहाँ पर समझिएगा इस बात को कि FII ने और DI ने आज क्या किया है। आज देखो उन्होंने कुछ भी नहीं किया। ये जो 100 पॉइंट की मूवमेंट है केवल एक स्टॉक रिलायंस की वजह से आई है, ये चीज हमको पता है। ना DI ने बाइंग की और ना ही इन्होंने बाइंग इन्होंने बाइंग की। तो बाइंग किसने की? वो की रिटेल ट्रेडर ने।
ठीक है, इन्होंने बाइंग नहीं की, इन्होंने बाइंग नहीं की, तो किसने की बाइंग? retail traders ने। बात समझ में आ गई। तो यहाँ बड़ा प्लेयर बिल्कुल शांत था आज के दिन, ना इक्विटी में एक्टिव था, ना ही वो ऑप्शन में एक्टिव था। बात जो एक्टिव थे आज केवल रिटेल ट्रेडर अपनी दिवाली मना रहे थे। अब ये दिवाली कब तक चलेगी और इनकी दिवाली मनेगी या नहीं मनेगी वो कौन तय करेगा? वो तो वो तय करेगा F I I, because F I I still not in the loss, वो है ही नहीं इस वक्त लॉस में FII. उसका डाटा मैंने आपको दिखा दिया है। और कल मार्केट ऊपर जाएगा नहीं जाएगा वो कौन तय करेगा? वो FII ही तय करेगा। इस बात का ख्याल जरूर रखना। उम्मीद करता हूँ वीडियो समझ में आ गई होगी और मैं आज यही बोलूंगा कि अब कल के लिए जो है वो मेरा केवल FII की कंडीशन जो है मैंने आपको बता दी है, उसी पे मार्केट का मूव जो है वो तय करेगा। आज देख सकते हो bank Nifty में भी छोटी सी रेंज में मार्केट तय खत्म हो गया और 100 पॉइंट के अंदर मार्केट आज nifty का भी खत्म हो गया। तो टोटल रेंज बाउंड मार्केट रहा आज का। ऐसा नहीं हुआ कि कोई भी हमसे रैली छूट गई या हमसे मूव छूट गया है, ऐसा नहीं है, तो हमें रिग्रेट नहीं करना चाहिए। ठीक है, अब देख सकते हो कल का हाई अब bank Nifty में जो है अगर अब ये लेवल टूट जाता है, कौन सा, ये वाला कल का हाई टूटता है, तभी यहाँ पे मार्केट जो है अपसाइड के लिए तैयार होगा। लिख लीजिएगा इस बात को। और nifty के अंदर अगर 16,700 टूट जाता है तभी फिर मार्केट 17,000 के लिए तैयार होगा। बात समझ में आ गई? ये लेवल लिख लीजिए nifty के अंदर। और जो कल का हाई है, कल का हाई कहाँ पे है वो भी लिख लीजिए ताकि आपको live market में समझ में आ जाए। कल का हाई है दोस्तों 35,768, तो यानी कि 35,800 के ऊपर मोटा मोटा, इसके ऊपर जो है मार्केट जाए bank Nifty तो ये भी तो भी ये bank Nifty ऊपर जाने के लिए रेडी हो जाएगा 36,300 के आसपास। बात समझ में आ गई है? तो इस केस में मार्केट में वो शॉर्ट पोजीशंस क्लोज कर देंगे। कौन? FII. तो FII ही हमेशा मार्केट चलाते हैं, अभी भी चला रहे हैं, चाहे वो आपको समझ में आ रही है या नहीं आ रही। लॉस में नहीं है FII और वो लॉस में होंगे भी नहीं। तो अब कल का जो मूव है वो FII के ऊपर ही टोटली डिपेंड करता है। अब वो क्या करेंगे, क्लोज करेंगे पोजीशन या नहीं करेंगे, वो हम कल live market में देखेंगे, वो मैं आपको बता दूंगा अपने Telegram channel के ऊपर, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you, thank you so much for watching this video. माफ कीजिएगा वीडियो लंबी हुई है। Thank you.